कैसे हो आप साब welcome back to my youtube channel मैं हूँ सरीता और आज बनाने जा रहा हूँ है देखिए केले का फूल है इसकी सब्जी तो किस तरह से बनाती हूँ आप सब देखते रहिए तो इसको मैं इस तरह से इस तरह से मैं इसको निकाल रही हूँ यह पूल को और यहां पर रख दी है और यह सब थोरा खराब था तो इसे में नहीं लूँए अब इसे में किस तरह से साफ करती हूँ है देखिए तो इसको इसमें जो मोटा वाला सलाई की काठी होती है इसको निकाल देती हूँ और यह है इसको इस तरह से निकाल लेती हूँ फटा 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 सभी के लेके फूल को आप लोग कैसे बनाते हो मुझे बताएगा मैं इस तरह से साफ कर रही हूँ हूँ है इस तरह से निकाल दूँ ह इस तरह से निकल गया इतना और केले के फूल को मैंने साफ कर ली है इसकी जो इस तरह से कठी था इसको निकाल दी है और प्याज भी मैंने बड़े साच का ली है और यह एक टुकरी थी तो लगभग दो प्याज और जादा नहीं बनाऊंगी दो आदमी के लिए इतना ही काफी है और यह देखिये यह केले का फूल बहुत बड़ा था तो मैं इतना ही ली हूं यह और दो दिन चलेगा तो और दो बार मैं इसकी सबजी बनाऊंगी क्या हुआ और यह देखिए बाबु क्या कर रहा है बॉबल्स लेकर खेल रहा है तो वीडियो में बने रहिएगा और लासुन की भी मैंने यह देखिए चार से आठ नहीं कली ले ली है तो मैं फटा फट से बनाने की शुरू करती हूं तो वीडियो को कंटिन्यू बने रहिए बनाने की परसेस और इसको अच्छी तरह से धो लेती हूं में फटाफट से और इसे मैं बारिक-बारिक से काट रहे हूं बारिक-बारिक से कट कर लेती हूं फटाफट से और इधर मैंने एक आलू को दो आलू थोरी बड़ी-बड़ी सैच की उबाल ली थी प्याज को कट कर ली हूं दो तेशी पत्ता और दो हरी मिर्श और लैसुन जीरा गुल्मारी चोड़ी सी धनिया एक लॉंग और इलाइची पीशने के लिए भीगोदी अभी पीशूंगी और इधर बारिक से कट भी हो चुकी है तो वीडियो में बने रही है देखिए मैं किस तरह से बनाती हूं देखिए मेरा ममा पीश रही है अभी अब है फटा फट से गेस को करते है और कढ़ाई को में चड़ा दीना पाई गर पाउडर मिला लेती हूं और बच्चे ने बोला कि ममा मोबाइल खरीदो मोबाइल खरीदो देखिए कितना सारा मोबाइल लेकर बैठा है डेमी मोबाइल खेल रहा है पाबू क्या कर रहे हुआ है इस तरह से ही खेलता रहता है अभी दुकान को ले जाओंगा इसको तेल हो पाउड जुकी है घणा जूकी है अब मैं पहटा फट में घण चुकी है अब मैं फट फट शिकह ने टैस्यवक्त प्याज को डालती है हुआ है छाओम प्याज भण गार्ण में बोन देती हैं ये ज्यादा नहीं कुंगा हल्का गोल्टन ब्रां करने लेक Spring कि एक लिए lot मे मैं केले की सबजी केले की खूल की सबजी बहुत तरीके से बनाती हूं तो मैं आप सब को और दिखाऊंगी फिर कभी बनाऊंगी तो दूसरी स्टाइल में बनेगी आज वाला बिल्कुल आप देखते रहे हैं तो बिल्कुल इसकिप मत कीजिएगा तो पता चलेगा किस तरह स अब तक कैसे बनाते हूं और खाते हो या नहीं बताईएगा जरूर हम सब केले की सब्जी खाते हैं के लिए फिल्की सब्जी बहुत ही हल्दी होती है इसमें आईरन भर्पुल मत्रा के मिलती है और इधर मेंने मसूर की दाल बनाई है 300 जीरों से छोका लगा लगा लेती मसाले मेरी भून कर तयार हो चुकी है अब मैं इसमें फटा-फट से केले की खुल को एट कर देती हूं और इसे अच्छी तरीके से ब्रून देती हूं मैं बहुत ही स्वादी सोटी है इसकी सब्जी और भी तरीके से मैं बनाऊंगी तो आप सब को ज़रूर दिखाऊंगी चैनल को ज़रूर सस्क्राइब कीजीगा ताकि देख पाईएगा आप सब कितने तरीके से मैं बनाती हूं के लिए खुल के सब्जी और यह देखिए बहुत ही सुन्दर अभी मैंने इसमें आलू को एड नहीं किया है इसे अब मैं ढग देती हूं आलू मेरा उबला हुआ अब इसे अब ही मैं और थोरी देरी पकाऊंगी अब यह नहीं हुआ है इसे अब मैं इसमें नमक को एड कर देती हूं यह देखिया मैं नमक कर देती हूं फटा फटा फट से नमक हो चुकी है एड अब मैं इसमें आलू भी ढाल देती हूं अब ले हुए अलू को और इसे भी अच्ची तरीके से मिल्ट कर लेती हूं जून देती हूं अफिर से मैं फिर से ढ़क बतियती हूं इसी तरह से ढ़ाब के लोव श्ल plural मे अमिलेट बना रही हूं यह देखिए बहुत ही सुन्दर मेंने इसमें फ़रुषी पानी एट कर दी है उफ्य मेरे केले के फूल लगभाग रेडी हो रही है कि यह देखिए तयार है मेरा केले की फूल की सब्जी बहुत ही स्वादे सुन्दर अब मैं इससे फटा फट से पेक कर लेती हूं और निकलती हूं दुकान के लिए और यह देखिए बहुत ही प्यारा कलर आया है सब्जी का बहुत ही सुन्दर मेरे केले की फूल की सब्जी ब तो फिर मिलते हैं फिर से मैं आप सब को दिखाऊंगी केले की फूल की और नहीं नहीं तरीके से बनाती हूँ उसे भी मैं आप सब के आगे रखोंगी वीडियो में तो आप सब चैनल को जरूर सस्क्राइब कीजिएगा लाइक कीजिएगा और स्यार कीजिएगा तो फिर मिलत झाल झाल